दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा जो है S B I small cap mutual fund में जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वो भी जो है जो योनो एस बी आई की ऐप होती है, योनो एस बी आई की ऐप के द्वारा जो है आप किस तरह से स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको step by step complete procedure बताऊँगा, तो वीडियो को लास्ट तक देख के आप भी जो है आसानी से घर बैठे ही मोबाइल के द्वारा जो है S B I small cap mutual fund में इन्वेस्टमेंट करें। तो S B I small cap mutual fund में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपने जो आपके फ़ोन में जो योनो एस बी आई की ऐप को आपने इंस्टॉल कर रखा है, सबसे पहले आपको जो है योनो एस बी आई की ऐप को आपको ओपन कर लेना है। योनो एस बी आई की ऐप को ओपन करोगे, ऐप का जो है न्यू इंटरफेस इस तरह से आपके सामने शो हो जाएगा। अभी इसमें जो आपने एम पिन सेट कर रखा है, आपको एम पिन इसमें एंटर करना है और जैसे ही आप एम पिन एंटर करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें जो इन्वेस्ट का ऑप्शन है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इन्वेस्ट के ऑप्शन के ऊपर टैप के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो है इस तरह का एक न्यू पेज आपके सामने जो है शो हो जाएगा। अभी इसमें एक ऑप्शन है इन्वेस्ट इन एम एफ यानी इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इन्वेस्ट इन एम एफ या इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें व्यू अवेलेबल फंड्स का जो ऑप्शन है सेकंड वाला, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं व्यू अवेलेबल म्यूचुअल फंड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, इस तरह का पेज आपके सामने जो है खुल के इसमें शो हो जाएगा। इस तरह के पेज में आप देख सकते हो इसमें जो एस बी आई के जितने भी म्यूचुअल फंड है वो पूरे के पूरे आपको इस पेज में शो कर देगा। इसमें ऊपर आप कैटेगरी भी देख सकते हो, ऑल फंड्स दिया हुआ है, तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो ऑल फंड्स आपको शो कर देगा। इसके बाद में पॉपुलर यानी जो मोस्ट पॉपुलर है वो आपको शो करेंगे। इसके बाद में जो है सेकेंड सेकेंड ऑप्शन पॉपुलर का, थर्ड ऑप्शन जो है एन एफ ओ को दिया हुआ है, यानी अगर न्यू फंड ऑफर है एन एफ ओ, अगर एस बी आई ने कोई न्यू फंड ऑफर स्कीम ला रखी है तो वो भी आपको यहाँ पर जो है शो कर देगा। इसके बाद में इक्विटी म्यूचुअल फंड है, इक्विटी के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो इक्विटी शो कर देगा। इसके बाद में इसमें हाइब्रिड, डेप्ट यानी जितने भी प्रकार के एस बी आई के म्यूचुअल फंड है आप जो है योनो एस बी आई के द्वारा उनमें बड़ी ही आसानी से जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाना है, पूरे म्यूचुअल फंड दिया हुआ है। म्यूचुअल फंड ने जो है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कितना रिटर्न दिया हुआ है वो भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो दोस्तों आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले यहाँ पर इसको जो है पूरा का पूरा चेक कर लेना है कि किस म्यूचुअल फंड ने कितने समय में कितने टाइम पीरियड में कितना रिटर्न दिया है। तो किसी भी म्यूचुअल फंड में ये ज़रूरी नहीं है कि आप S B I mutual fund में, चाहे आप किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले जो है सब कुछ ज़रूर चेक करें। अभी दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ स्मॉल कैप में, तो सबसे नीचे आप देख सकते हो small cap fund, regular fund, तो इसमें जो है आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना है। तो स्मॉल कैप हमारे को मिल गया है। अभी जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है इन्वेस्ट now का, तो इन्वेस्ट now के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों इन्वेस्ट now के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जो है इस तरह से S B I small cap mutual fund का जो है पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। अभी इसमें आप देख सकते हो कि नीचे ऑप्शन दिया हुआ है रेगुलर ग्रो। तो दोस्तों सबसे बड़ी समस्या आती है कि हम जो है रेगुलर ग्रो के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करें या रेगुलर डिविडेंड के। तो दोस्तों आपको हमेशा चाहे किसी भी म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट क्यों न करो, हमेशा आपको ग्रो के ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। इसमें हमारा जो है रिटर्न का परसेंटेज जो है बढ़ जाता है, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। इसके बाद में आप जो है इस फंड का पूरा का पूरा यहाँ पर जो है फंड का दिया हुआ है, तो आप इन्वेस्ट करने से पहले यहाँ पर चेक करें कि फंड का जो है मैनेजर कौन है, फंड ने कितने टाइम पीरियड में कैसा रे, रे, रिटर्न दिया है, फंड का जो है फंड की वैल्यू यानी टोटल फंड की वैल्यू क्या है, फंड का मैनेजर कौन है, इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट मैं कितना कर सकता हूँ, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट मैं कितना कर सकता हूँ, फंड का रिस्कोमीटर क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जो है किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले जो है ये ज़रूर चेक करें कि फंड का जो है परफॉर्मेंस किस तरह का रहा है। ये फंड जो है आपको जो है फ्यूचर के लिए जो आप इसमें इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको एक अच्छा रिटर्न देगा या नहीं देगा, तो ये आपको जो है ज़रूर चेक कर लेना है। इसके बाद में इन्वेस्ट करने के लिए इन्वेस्ट now का जो ऑप्शन दिया हुआ है सबसे नीचे, तो इन्वेस्ट now के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इन्वेस्ट now के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है जो ये इस फंड की जो है टर्म्स एंड कंडीशन है, तो ये टर्म कंडीशन आपको पढ़ लेना है। नीचे चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करके नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही यहाँ पर देख सकते हो तीन ऑप्शन आ गए, monthly S I P, quarterly S I P, lump sum. यानी आप हर महीने जो है पैसा डेबिट करवाना चाहते हो या क्वार्टरली करवाना चाहते हो या एक साथ ही जो है लमसम का मतलब होता है दोस्तों एक साथ ही, यानी हमारे पास कुछ पैसे हो ज़्यादा और ये एफ डी की तरह ही जो है लमसम होता है। तो दोस्तों मैंने जो है मंथली एस I P पर मैं मंथली करना चाहता हूँ, हर महीने मेरे अकाउंट से डेबिट हो, तो मैंने मंथली एस I P का ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद में नीचे जो है अमाउंट का ऑप्शन है, यानी आप कितने रुपए की जो है एस I P करना चाहते हो, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, जितने रुपए भी हो। एक इसका जो आप हमने पीछे देख ही लिया कि एक जो है मिनिमम लेवल से, यानी मिनिमम लेवल जैसे किसी का पाँच सौ रुपये हो तो वो पाँच सौ से ही हम जो है चालू कर सकते हो। आप सौ दो सौ की इसमें जो है स्कीम में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हो। तो जैसे जितना मिनिमम हो आप मिनिमम से भी चालू कर सकते हो, ज़्यादा पैसे हो तो ज़्यादा से भी आप चालू कर सकते हो। तो जैसे दोस्तों मैंने पंद्रह सौ रुपये की मैं एस I P करना चाहता हूँ तो पंद्रह सौ रुपये मैंने फिल कर दिया। इसके बाद में आपको डेट सेलेक्ट कर लेनी है, यानी आप जो है इस फंड को कितने टाइम पीरियड के लिए लेना चाहते हो दोस्तों, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, तो जितना भी टाइम पीरियड हो वो आपको डेट इसमें फिलअप कर देनी है। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ, चाहे आप किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट क्यों न कर रहा हो, आप मैं बोलूँगा कि चाहे आप अमाउंट थोड़ा सा लो रख लो, यानी पाँच सौ रुपये की एस I P कर लो, परंतु उसको लॉन्ग टर्म के लिए यानी जितना हो सके उतना लॉन्ग टर्म उस फंड को जो है इन्वेस्ट करें तभी, क्योंकि जितना हम लॉन्ग टर्म किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करेंगे वो उतना ही बढ़िया हमारे को जो है आगे चल के रिटर्न देगा। तो ये ध्यान रखने ध्यान रखना दोस्तों, चाहे आप फंड थोड़ा सा यानी अमाउंट चाहे कम डाल दो, परंतु लॉन्ग टर्म आपको जो है इसमें लॉन्ग टर्म ही इन्वेस्ट करना है। तो दोस्तों मैंने जो है डेट यहाँ पर सेलेक्ट कर दी है। पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। अगर आप S I sorry S B I bank के कस्ट एम्प्लॉई हो तो आपको जो बैंक की तरफ से you I N number मिलता है तो you I N code का ऑप्शन दिया हुआ है। ये ऑप्स ये जो है कोड ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि सभी फिलअप करें। अगर आप एक एम्प्लॉई हो एस बी आई बैंक के तो आपके पास जो कोड होता है वो कोड यहाँ पर ज़रूर जो है इसमें you I N code का जो ऑप्शन है इसमें जो है आपको जो है ज़रूर वो इंटर कर देना है। इसके बाद में आपको जो है पेज को थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर जो आपका जो अकाउंट नंबर है जो अकाउंट नंबर है वो आपको शो कर देगा और जो नीचे प्रोसीड का ऑप्शन है आपको इस प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं प्रोसीड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो जो पीछे हमने चीज़ फिलअप की है, डा, डाटा हमने फिलअप किया है वो एक बार आपको पूरा का पूरा यहाँ पर जो है पूरा शो कर देगा। तो वो आपको एक बार पढ़ लेना है। नीचे जो चेक बॉक्स दिया हुआ है इसके ऊपर आपको जो है इसको चेक कर देना है। जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया कन्फर्म वाला, उसके ऊपर आपको कन्फर्म कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही मैं ये प्रोसेस करूंगा, प्रोसेस करते ही मेरा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है योनो के साथ में उसके ऊपर एक जो है ओ टी पी आ जाएगा। तो वो ओ टी पी जो सिक्स डिजिट की ओ टी पी आएगी तो वो ओ टी पी मेरे को यहाँ पर जो ओ टी पी का बॉक्स बना हुआ है इसमें जो है ओ टी पी मेरे को इंटर कर देना है। और इंटर करने के बाद में नीचे जो सबसे नीचे आप देख सकते हो ऑप्शन दिया हुआ है सबमिट का, तो मेरे को सबमिट कर देना। दोस्तों इस तरह से हमारा जो है योनो एस बी आई के द्वारा ये जो है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट हो गया। तो दोस्तों इस तरह से हम बड़ी आसानी से योनो एस बी आई का यूज करके और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। एस बी आई के किसी भी म्यूचुअल फंड में हम जो है आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फिर भी दोस्तों आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट के दौरान किसी भी प्रकार की कोई भी Query हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा, Comment Box में ज़रूर लिखें। मैं जितनी हो सके पूरी हेल्प करूँगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद। Thank you.
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.